नागलवाडी शिखरधाम मंदिर के घाट पर दिखा तीन धुआ पुजारी ने बनाये वीडियो सोसल मिडिया पर खुब वाइरल हो रहा है वीडियो शिखरधाम मंदिर के अध्यक्ष दिने स्यादव ने की वीडियो की पुष्टी दिने स्यादव के अनुसार मंदिर के पुजारी राजेंद्र बाबा रात में 8 बजी की करीब जब मंदिर से आरती कर अपने आल्टो कार से शिखरधाम का घाट उतर रहे थी इसी दोरान शेट के पहले मोड पर पहाड की किनारे उन्ही और उनके साहक केशव को तेंद्वा बेठा दिखाई दिया इस दोरान बाबा के साहक केशव ने अपने मोबाइल से तेंद्वे के फोटो और वीडियो बनाए बाबा इस दोरान गाड़ी चला रहे थी 20-30 सेकंड बाद गाड़ी का हारन बजाने के बाद तींद्वा वापस पहाडी उतर गया दिने से आदव कहते ही शिखर धाम मंदीर के होने से पहाडी पर जंगल और पोधों का संरक्षन हो रहा ही इसलिए अकसर यहाँ पर वन्य प्राणी देखने को मिलते ही इससे पहले कई बार तींद्वा भालू बंदर जेसे वन्य प्राणी अकसर यहाँ पर देखने को मिलते ही सबसे बड़ी बात तो यह ही कि जिस वक्त गाड़ी का लाइट केमरे पर गया उसका वीडियो बनाया तींद्वा बिलकुल भी हिंसक नजर नहीं आया और शांती पुर्वक वापस पहाड से नीचे उतर गया बाबा वह उसके साहिक द्वारा बनाया गया वीडियो फिलहाल सोसल मिडिया पर खुब वाइरल हो रहा ही